आज हम आपको कुछ अधिकेर के प्रड़क्ट का डेमो दिखाने वाले है ठीकेर का बहुत ही बैतरीन प्रड़क्ट है यह जो है यह आप मौपिंग के लिए यूज कर सकते हैं या कोई भी एरिया असनेटाइजर डिसंफेक्ट करने के लिए आप भी उसकर सकते हैं तो इसकी क्वालिटी कैसी है, हम एक मार्केट के बैतरी इन प्रोड़क के साथ हम यह कंपारिसन करेंगे और आपको दिखाएगे अब हम बोचा मार के नहीं दिखा सकते हैं, तो हम क्या करेंगे, पानी ले लेते हैं, यह पीने का ही पानी है तो मैंने पानी ले लिया अब जो मॉपिंग के लिए ही होता है, उसका मेन पॉर्पस होता है कि बैक्टिरिया और जर्म्स को क्लीन करना इसमें अभी हम उजला डालेंगे, इसमें पॉजर्टिव बैक्टिरिया होती है तो इन शॉट हम गंदगी क्रियेट कर रहे है चीक है तो मैंने यह डाल दिया इसमें और हम दोनों को मिक्स कर देते है और इक्वरी रिलेत है अब देख सकते हैं, अब देख सकते हैं, अब मैं क्या करूंगी एक में जो है, पार्केट का जो फेमस टोर क्लीनिंग कर ले हम यूज करते हैं इसको लेते हैं जनरल हमारी मेड आती है, जो क्या करती है एक धकन आराम से डाल देगी देख सकते हो एक धकन गरके मैंने इसमें डाल दिया और दूसरा इट जो हमारा फ्लोर क्लीनिंग का है इसको मैं लेते हूँ चार-पाज डो अब देख सकते हो एकदम थोड़ी कॉंटिटी में और जो पोचा लगाते है उसमें आप या मीट जो भी भी क्लीन करते हैं एक ही 1, 2 इतना ही करते हैं 1, 2 आप देख सकते हो मैं उने पूरा क्लीन कर दिया जो हमारा प्रड़क्ट है मुदी के अरकस्टेरी क्लीन और यह अभी भी इसी तरह से है मार्केट के जो प्रड़क्ट है अभी आप लोग के दिमाग में एक और आ रहा होगा कि हो सकता है शायद हमने कलर रिमूव करने माला कोई लिक्विट तो नहीं डाला है इस मैं आप देख सकते हो की अभी भी हमने जो डाला था उजाला हो है राइट प्लस मार्केट का लिक्विट जो डाला था बो है अगर यह कलर रिमूवर रहेंगा जो उनने डाला है तो गो क्या करेंगा इसको भी पूरा वाइट कर देगा तो हम इसको डालके देखते हैं और देखते हैं कि क्या होता है तो दोस्तों जो हमारा रिक्विड है उसकी क्वालिटी तो काफे बहतर ही नहीं जर्म रिमूव करता है प्यूरली और गानिक है एटीन अवर्स तक कंटिनियूस प्रोटेक्शन देता है इसमें कोई केमिकल स्नेक आपको रही है तो आप इसको किचन में भी यूज कर सकते हो मॉपिंग क्लीन करने के लिए कोकरोज, फ्लाइस, मक्या मगले नहीं आएगी आज की तारिक में मॉपिंग के अलावा ये चीज बहुत जादा नीट बन चुकी है क्योंकि कोरोना चल रहा है चारो तरफ तो आप हर कोई हर चीज इससे डिसिंफेक्ट कर सकते हो आपके जो भी है दर्वाजा या हैंडल वहाँ पे आप इसको स्प्रेए कर दो आपके बागेज में इसको स्प्रेए कर दो तो वो इसको डिसंफेक्ट कर देता है इसकी रेट वाइज अगर आप देखेंगे तो मार्केट का जो भी दुष्रा हम लोग फ्लोर क्लीनिंग के लिए यूज करते है उसकी कोस्ट करीब करीब सौ रुपए से देड़ सो रुपे पॉर लिटर पड़ती है हमारा जो स्टेरिकलेन है यह 110 रुपे का MRP है लेकिन यह कॉंसेंट्रेटेड है अगर हम इससे 3 लिटर तक बना सकते हैं डाइलोड करके तो देगा जाए तो एक लिटर की कॉस्ट आपको पढ़ेंगी करीब चत्य शुरू रहा है तो आपके जो है इन लिटर की कॉस्ट में आपको करीब करीब तीन सो रुपे का फायदा होंगा तो कॉलिटी प्लस कॉस्ट इफेक्टिव दोनों चीज हम हमारे प्रोड़क्ट म तो में दाग लग जाते है राइट तेल के दाग बच्चे आगे स्कुल से पहन के दाग लगा दिये कॉफी गिरा दी आइस क्रिम गिरा दी तो मुमी लोग के लिए बहुत टेंशन होती है कि इसको कैसे निकाले वह तो हमारे प्रास्मोधी केर का एक बहुत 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 आपको पुछ करना नहीं है उसको जहां पर भी दाग लगा है उसको पानी नहीं लगाना है और उससे पहले इस प्रड़क को लगा देना है तो कैसे यूज करेंगे हैं आपको बताते हैं अभी हम इस कबडे में जो आइट नहीं है आप देख सकते हो हम इसमें दाग लगा अचार का दाग भी लगाने जारी हूँ अचार का दाग भी लगा दिया हमें अब ये डाग लग चुके हैं हमारे कपड़े पर हमें क्या करना है कोई बड़ा काम नहीं सिंपली अब को ये जो मोदी केर का प्रडक्ट है जैसे कि मैंने कहा है कि मोदी के सारे प्रडक्ट काफी ओर्गानिक है ठीके ना तो इसको आप कोई हाम नहीं करते हैं आप इसको हाथ में ले लीजिये या आप ब्रश से इसके उपर लगा सकते हो मैंने लगा दिया और दोनों दापे भी मैंने दाग लगाए है उनके उपर मैं ऐसे आप देख रहे हो इसको अराम से लगा के इसको 15-20 मिनट छोड़ दूँगी और उसके बाद पानी से और इफ ट्रिंग बाद मैंने लगा के इसको छोड़ दिया है साइड में 15-15 मिनट बाद आम इसको बोश कर लेगे ठीक है दोस्तों अब आते हैं एक और बेहतरियन प्रोड़क्ट मोधी केर का जो है सोफ बोश साबून हम किस लिए यूश करते हैं साबून बेसिकली रिवाइड रहता है कि आपको बड़ी के जो बैक्तिरिया है उसको किल करें ठीक है साबून में अच्छा अच्छा फ्रैग्स होना चाहिए और आहने के बाद आपकी बोडी ट्राईण ही होना साहिए कर देंधिर मोईस्टराइजर रहना से लेकिन तीन चीजों के लिए मैक्सिमुम लोग लग लग यूसकर आप तरीक लिजया अप उसके लीजएगा कोई पूलेंगा पानी ले जी हो चीक है इसमें हम यह बैटाडीन अब यह पानी को हम गंदा करेंगे और इसमें स्मेल भी ऐसा है बैटाडीन की स्मेल पंजिंग सी होती है चीक है तो जो पसीने की बद्धू की तरह रहती है तो हम इसमें बेटाडिन इसले डाल दें कि यह घर्दा हो जाए और इसमें पंजिंग सी स्मेल आए और इसके बाद हम दो अलग-अलग सूप से देखेंगे इसके ना यह किसने अपना काम दिया है तो यह भी हमने बेटाडिन डाल के देख लिया है और कफी गंदी सी स्मेल है और जाने इसको दोड़ों ही बॉक्स में हाफाफ डाल दिया है अब हम क्या करेंगे हमारे परस शोप पे यह दो सोप है एक होधी केर का सोप और एक मार्केट का पेमा सोप तो हम यह जो राइटेंड मेर्स में हमने डाला हुआ है मार्केट का वन अब दो फेमस ब्रैंड और यहां हम डाल रहे हैं मोधी केर का सॉप वश और हम दिखते हैं दोस्तों की फॉन कितना इफेक्टिव है एक दो मिनिट के लिए आपसको छोड़ देंगे तो तोड़ा साथ लिए कापी मैनद कर रहे है इसमें शाफ करने के लिए यह होगी के लिए जाबी आपशा आपको जाब आपको अधित टोड़ा के लिए खेंगे देहीं के लिए देह तो तो छोड़ा के लिए देहनी में गुंदा कर देहां मैं दसेज़ाय तोनों को मारी हार आपकों के रहे है तो गंदगी थी, मोदी केर के सामने क्लीन कर दी, आप दिफ्रेंस क्लियरली देख सकते हैं तो यहां इन्होंने पुरा क्लीन कर दिया, यहां भी गंदगी है हमको ऐसा फील होता है, बिगॉस हम अदवर्टाइज बताते हैं तो मेंटली हम लोग सोथने लगते कि हाँ, क्योंकि Mr. X एड़टाइस कर रहे हैं तो वो बहतर ही नहीं रहेगा और हम भो लेकर आप पे हमने वो रियालिटी यहां को लिखाए है स्मेल थोड़ी सी अभी मी है यहां पे आपको डियो की जैसे कुछबू आ रही है एक और चीज में आपको निखाना चाहूंगे अभी हम इसको निकालके देखते है कि यह कितना चलता है, क्वालिटी जो है साबूल कितने टाइम तक चलता है, गलता है कि नहीं कि अभी हम लोग उसके लिए पे कर रहे हैं तो यह भी जलूरी है कि कितने दिन चल रहा है तो तो का यहीं चेक कर रहते है तो पहले मैं यह मार्केट का फेमस शोग निकाला मैंने और मैंने यह रख दिया आप देख सकते हो, तपी गलता है तो कि अभी हमारा सौफ़श को निकाला अब ही आसानी से निकल गया तो मेरा कहने का मतलब यह है कि एक खंपु कॉलिटी दे रहे है प्रेगनेस दे रहे है काम भी कर रहा है, कोंस्टर रहे है अच्छा है उसके बाद देख सकते हो गलता भी काम है अगर आपका यह छे दिन चलेगा तो यह डेफिनेटली दर्ज दिन चलेगा तो कॉस्ट एफेक्टिव रहता है अगर आप यह साबून का कंपैरिजन करते हो तो जहां आपके यह आठ साबून लगेंगे यह पांच चारिया पांच साबून में काम हो जाएगा तो पॉस्ट एफेक्टिवनेस भी है और क्वालिटी भी है अच्छा लगा तो आप इस तारी बजा देजिए इसके लिए भी यह प्रड़क्ट के लिए भी तो यह अबने दिखाया मुदी केर का सौफ वोश शूप अभी एक और बहुत अच्छा प्रड़क्ट में दिखाने जारी हो सिल्वर डिप यह अमरे चांदी के रहते हैं पायल हो गए यह चांदी के बरतन हो गए उसको साफ करने के लिए मैकसिमम लोग क्या करते हैं कोलगेट से साफ करते हैं काफ़ी लोगों से बात की थी उन्होंने बताया है कि वो इसको कोलगेट से क्लीन करते हैं या वो इनके जो जो जोलर है उसके पाद से क्लीन कराने जाते हैं कर से बात समझने वाली है कि जो ज्फोला यह सको क्लीद करता है उसमें असे होता है, एसे चिंद से क्लीन काता है और अल्टरन लटॉप्ष्ण हम युस से फइल कें लिगा है उसे भी यह साफ हुजा देर आप समय सकते हो कि कांस चीछ कैसी है तो यह हमारे पास सिल्वर डिप है, ओके, सिल्वर डिप ने थारी औरतों का काफी काम आसान कर दिया, यह लिक्विट के अंदर मुझे कुछ नहीं करना है, इसको डाल के रखना है, दो से पास मिनिट तक, अगर यह बहुत प्योर रहेंगा, तो यह दो मिनिट के अंदर चमक मुझे भी आज बता चल जाएंगी कि यह पाय लस्ती है, अगर इसमें कुछ मिक्स रहेंगा, तो यह पीली होंगी, यह बिल्कुल भी क्लीन नहीं होगी, तो हम इसको डाल देते हैं, सिल्वर डिप में और देखते हैं, दोस्तों, सिल्वर डिप जो है, इसकी कीमत पक्षीस रुपे, इसमें कम से कम 200 रार, 200-300 रार आप क्लीन कर सकते हैं, और अगर आप कोस्ट केल्फिलेट करें तो आपको अगर जाते हो तो एक क्लीनिंग के लिए आपकी ज्वर जालरी करीब 100 रुपेज लेता है, तो इसका कॉस्ट नियरली आपके दो खीलिनिंग के एक बॉक्स का लेकिन आप जब इससे साफ करते हो तो आपको एक रुपिय भी नहीं पड़ता क्लेनिंग का कॉस्ट आपका जो है पाया या आपके जो भी जो भी सिल्वर के माटेरियल है इसके अलावा दोस्तों जैसे मैं जब तक यह अपना काम कर रहा है वशार में कबड़ा आपकाउन द रहा है आपके अमेुष प्रोडब्रत देख रहा है तो मैंने कुछ आइटम्स अपको बता है राइच लिग कर रहे है । रग रहे हुद्य दिवासी करे जिल नहीं को सूब दा दूण के बार बागी का ओने मीद मैं बाद ब़ता दू है आप पूरा दिन फ्रेश पील करते हो और बहुत ही कॉस्ट एफेक्टिव प्रड़क्ट है हमारा मुदी केर काई यह उसके बाद जो पिताम बरी या और कुछ मटेरियल यूज कर नड़क्टिव जो जूपते हैं जो जो तामवि पितल के बरतन वरतन वर चमक जाते हैं घर के नल जो है इससे चमक जाते अपे प्रे लगा दिजिए और तुरंग दूलिजए आपके नल एसा लगे गा आपने नए की नए और प्रोडक्ट रेंज की तरफ बढ़ते हैं दिरे दिरे तर्किक हमारे ये दोनों के लिए अगले दो बास मिनेटे तुम्हें आपको बतागू सुभा उटने के बाद जो हमारी नेसरीटी होती है अपना ने आपको बनाया फिर चाय पीते हम चाय में हमारी बढ़िया चाय फ्रूट अपर्ट की है जिसमें कोई निकोटिन नहीं है जो लोग डाएट करते हैं उनके ये बहुत अच्छी ग्रीन टी है फ्रूट अपर के हमा वहारा खील बहुत जबर्दस क्वालिटी का है मसाले हैं मुदी केर के जो एक बार लेंगे तो शायद उस-दूसरे मसाली कभी यूज भी ना करें इतनी अच्छी क्वालिटी के हैं तो हम आगे बढ़ते हैं तो हमको टोईलेट क्लीनर लगता है आप 90 सेकंड के अंदर क्लीन कर सकते हो राइट वरतन क्लीन करने के लिए हमारे पास बहुत अच्छा है वंडर डॉप जो जबर्दस्त रिजल्ट देता है वीडियो लगता है बहुत ही बढ़िया प्रेग्नेंट्स है इसका ऐसे जेंट्स लेडिस के लिए अलग अलग रही में बहुत कोस्ट इफेक्टिव और बहुत अच्छी क्वालिटी का वीडियो है तन हमारे पास पेश वास है जो मुझ्ट मॉरक्कन का है और हर स्कीन के लिए बहुत अच्छा विजल्ट देता है पड़े दोने के लिए आपको डिटर्जेंट चाहिए या लिक्विट चाहिए मुधिकर के बेहतरी प्रड़क्ट है दन प्रिडम जो सैनिटरी नट्किन है मैं टौंगी महलाओ के लिए सच मुझ एक आजाजी है बहुत अच्छा फिडबाक है इसका जिनों ने भी यूज किया है तो यह भी अच्छा प्रड़क्ट है आज की तारिक में हमको अपना इम्यून सिस्टम बहुत स्ट्रॉंग करना है उसके लिए हमारे पास जो प्रड़क्ट्स है नोनी इसे लेने से आपकी इम्यूनिटी बहुत स्ट्रॉंग होजाती है आप बार बार बीमार में होते हैं काफी सारे एल्थ के प्रॉलम की होते है मैंने टपसल है मुझे डॉक्टर के पास कभी दी जाना पड़ा मेरी फैमिली में भी बहुत बड़ा गिफ्ट है मूनी डॉक्टर से चुट करा बानी के लिए विटामिन C की ज़रूरत ज्यादा है करोना के चलते को हमारे पास चटपटा आमला कैंडी है बहुत ही टेस्टी है खाने में सभी लोग एंजॉय करते हैं और भी काफी सारे प्रड़क्स है जो मुली केर के हैं इंगी तो मैंने कुछी रेंज रखे ऐसे साड़े चाफ सो से ज्यादा अलग अलग कैटेगरी के बहुत अच्छे प्रड़क्स है चलिए वाकस चलते हैं हमारे पेंडिंग जो डेमो चल रहते हैं उसको देखते हैं हमने इदर चान्दी की पायल डाले की क्यामेरा थुड़ा सामने लाइए का प्रिस आप देख सकते हैं यह पायल ऐसा लग रहा है अभी अभी शोरों से आई है मालना पायल जो चान्दी है जो एकडम वरिजनल है चीक है और अच्छी कौलेटी की है इसको क्या करना है दोस्तों यहां से साहर होने के बार पनी से साहर करें और से पाणीलियो पाणील Japanese वह्यां जो साफ करना है उपणिती दिदिनी और पह्या है साफ कपड़ से 8 अब ही चुक है इसको 15 को चुक है है कि के तो अभी आमीस को साफ पर के दिखेंगे हैं की सामने मने में स्कुल करकर दिखाऊंगी इक बौल में मिरे पास जूप पानी है साफ पानी है quello मैं इस नशीम ढ़ी आपके सामने इस दाब को दोने ये जा रहे heißt किसे किसे थैंट निकल रिया कोई मैंनत नहीं अभी तो मैंने साबून भी ने लगाया और जब आपका साबून पढ़ेंगा इसमें तो चमकने लग जाएगा ये राइट अब देख सकते हो पुरा का पुरा दाग साब हो गया है तो ऐसे ये हमारे मुदी के प्रोड़क्ट है जो आपको टाइम की आजादी देते है पैसे की और क्वालिटी बहुत जबर देस्ता है आपको ये मेरा प्रेजेंटेशन अच्छा लगा होंगा प्रोड़क्ट के डेमो का थैंक्यू सो मच और आप भी प्रोड़क्ट्स यूज करिये काफी अच्छे है सोच बदल ये प्रोड़क्ट यूज करिये थैंक्यू